नमस्कार, आप देख रहे हैं यूपी फटाफट। मैं हूं आपके साथ नेहा परिहार। नजर डालते हैं यूपी फटाफट की खबरों पर। मुरादाबाद के समाजवादी पार्टी से सांसद डॉक्टर एस टी हसन ने केंद्र सरकार पर निशाना साधा है। उन्होंने कहा कि नई संसद की जरूरत तो है, लेकिन सरकार ने सभी विकास कार्य को रोक दिया है। पहले जनता के लिए विकास कार्य होना चाहिए था। वहीं किसानों द्वारा किए जा रहे प्रोटेस्ट को लेकर सांसद का कहना है कि सरकार लगातार गलत कार्य कर रही है। वो समझ रही है जिस तरीके से वो भोली भाली जनता को बेवकूफ़ बना सकती है और सत्ता हासिल कर लेती है, लेकिन किसान पीछे हटने वाला नहीं है, क्योंकि उसकी मांगें जायज़ हैं और समाजवादी पार्टी के लोग किसानों के साथ हैं। केंद्रीय मंत्री व फतेहपुर की सांसद साध्वी निरंजन ज्योति ने पश्चिम बंगाल की मुख्यमंत्री ममता बनर्जी पर तंज कसा है। उन्होंने बंगाल के मुख्यमंत्री को UttarPradesh आने की चुनौती तक दे डाली है। वहीं बीजेपी के राष्ट्रीय अध्यक्ष जेपी नड्डा पर हुए हमले की साध्वी निरंजन ने आलोचना भी की है। साध्वी ने कहा कि जनता पश्चिम बंगाल से ममता को भगाएगी। पीलीभीत जनपद में एक 22 वर्षीय युवक का शव संदिग्ध परिस्थितियों में नाले में मिला। बताया जा रहा है कि युवक पिछले 11 दिनों से लापता था, जिसकी गुमशुदगी भी थाने में दर्ज कराई गई थी। मौके पर पहुंची पुलिस ने शव को निकालकर पोस्टमार्टम के लिए भेज दिया है और आगे की जांच में जुट गई है। कानपुर में खाद्य विभाग के अधिकारियों ने छापेमारी अभियान चलाया। इस अभियान के तहत कई प्रतिष्ठानों में एक साथ छापेमारी की गई। दरअसल मिलावट और नकली खाद्य सामग्री के खिलाफ पिछले कई समय से शिकायत मिल रही थी, जिसके चलते अलग-अलग स्थानों पर अभियान चलाकर कार्रवाई की गई। हाथरस में सराफा व्यवसायी के साथ लूट की घटना में फरार पच्चीस हजार के इनामी को पुलिस ने गिरफ्तार कर लिया है। बता दें कि ये इनामी बदमाश जनपद में पहले भी लूट की कई वारदातों को अंजाम दे चुका है। अलीगढ़ में नगर निगम कर्मचारियों द्वारा बीजेपी के गांधीनगर मंडल अध्यक्ष के साथ मारपीट का मामला सामने आया है, जिसको लेकर बीजेपी कार्यकर्ताओं में आक्रोश पनपा और नगर निगम अतिक्रमण अभियान के दौरान उन्होंने जमकर हंगामा काटा। लखीमपुर खीरी में दुधवा टाइगर रिजर्व के जंगलों से निकलकर एक टाइगर गन्ने के खेत में डेरा जमाकर बैठ गया है, जिससे किसानों में हड़कंप मच गया है। वहीं टाइगर के डर से किसान भी खेतों में काम करने से डर रहे हैं। इस समय गन्ने की कटाई का सीजन चल रहा है और टाइगर के गन्ने के खेत में होने के चलते किसानों को भारी मुसीबत हो रही है। वहीं वन विभाग लगातार टाइगर पर निगरानी बनाए हुए है। विभाग का कहना है कि जल्द ही टाइगर को हम लोग जंगल में भेज देंगे। सरकार महिला सुरक्षा के लाख दावे कर ले, लेकिन जमीनी हकीकत कुछ और ही बयां करती है। मामला आगरा से है, जहां एक 18 साल के युवक ने एक 12 साल की नाबालिग किशोरी को अपनी हवस का शिकार बना डाला। लड़की ने जब अपनी आपबीती परिजनों को बताई तो परिजनों ने थाना डौकी में आरोपी युवक के खिलाफ मुकदमा दर्ज कराया है। फिलहाल पुलिस मामले की जांच करने में जुटी है। यूपी फटाफट में फिलहाल इतना ही। खबरों के लिए बने रहिए Newz World India के साथ। नमस्कार।